नमस्ते, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, अभी जो है बिहार बोर्ड के द्वारा एक बहुत ही अच्छी अपडेट आई हुई है, क्योंकि मैट्रिक में जिन्होंने फर्स्ट डिवीज़न या फिर सेकेंड डिवीज़न से पास किया हुआ है, हालाँकि सेकेंड डिवीज़न में सभी को जो है लाभ नहीं मिलता है, एस सी एस टी के जो लड़का या फिर लड़की होते हैं उनको ही बेनिफिट मिलता है। तो अभी जो है स्कॉलरशिप देने के लिए जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है उसको शुरू कर दिया गया है। सो आज की इस वीडियो में आपको हम बताने जा रहे हैं कि किस तरह से जो है स्टेप बाय स्टेप आप फॉर्म को भर सकते हैं। आपको जो है एक फॉर्म फिलअप करके दिखाएंगे जिसके माध्यम से शुरू से लेकर जो है अंत तक आपको फॉर्म को भरना है। हालांकि फॉर्म को भरने में जो है काफ़ी सारे जो है दिक्कतों का सामना भी करना पड़ रहा है, तो उसको भी हम कवर करेंगे। और मतलब इतना समझिए कि अभी जो है पूरी तरह से फॉर्म फिलअप नहीं हो रहा है, लेकिन फिर भी आपको हम प्रोसेस बताएंगे जिसके माध्यम से आपको समझ में आएगा कि किस तरह से जो है आपको फॉर्म को फाइनल सबमिट तक भरना है। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको Medhasoft dot B I H dot N I C dot in के ऑफिशियल पोर्टल पे आना होगा, जिसका लिंक हमने नीचे उपलब्ध करवा दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। वहां से क्लिक करके डायरेक्टली जो है इस पोर्टल पे आ सकते हैं। यहाँ पे आने के बाद देख सकते हैं कि मुख्यमंत्री बालक बालिका यानी कि जो लड़का लड़की है उनको जो है दसवीं पास करने पे प्रोत्साहन राशि दी जाती है। तो इसमें आप किसी भी कैटेगरी से आते हैं, लड़का है या फिर लड़की है, दसवीं पास कर चुके हैं फर्स्ट डिवीज़न से, तो आपको दस हज़ार मिलेगा। और जो एस सी एस टी के लड़का या फिर लड़कियां होती है उनको जो है सेकेंड डिवीज़न पे भी आठ हज़ार रुपये का जो प्रोत्साहन राशि है वो देखने को मिलता है। तो यहाँ पे फॉर्म भरने के लिए यहाँ पे लिंक आपको दिया गया है जिस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने 2024 वाला जो पोर्टल है खुल जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले तो ये क्लियर कर लीजिएगा कि आपका जो भी खाता है ना वो डीबीटी लिंक होनी चाहिए। कहने का मतलब यह है कि फॉर्म भरेंगे तो कहीं भी आपसे अकाउंट नंबर नहीं मांगा जाएगा, बल्कि आपका जो भी आधार नंबर है ना उसके साथ जो भी अकाउंट लिंक है, आधार सीडिंग है, N P C I linking है, उसी में जो है पैसे आपका सेंड किया जाएगा। तो इसलिए ज़रूर चेक कर लेना। चेक करने का जो प्रक्रिया है मैंने ऑलरेडी बता चुका हुआ है कि आप माई आधार के पोर्टल पे जाकर आधार नंबर को डालकर लॉगिन करके अपना जो बेनिफिशरी स्टेटस है, सॉरी N P C I linking status है, उसको आप चेक कर सकते हैं कि आपका जो आधार है वो कौन से बैंक के साथ लिंक है। अगर लिंक नहीं है तो आप अपने बैंक में जाकर एक फॉर्म आता है वो भरवा लेंगे, आपका जो N P C I linking है वो कंप्लीट हो जाएगा। और जब भी पैसे भेजे जाएंगे वो आपका पैसा जो है उसी खाते में जाएगा जिसमें आपका आधार लिंकिंग है, आधार सीडिंग है। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि इसका जो ऑनलाइन आवेदन है पंद्रह अप्रैल से ही शुरू किए गए हैं, पंद्रह मई तक जो है फॉर्म को भर सकते हैं। बात करते हैं कि कैसे जो है फॉर्म को भरना है। देखिए, फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले आपको अप्लाई करना होगा और अप्लाई करने के बाद आपका जो है डिपार्टमेंट एंड बैंक वेरिफिकेशन किया जाएगा, यानी कि डिपार्टमेंट के द्वारा आपका सत्यापन होगा। उसके बाद आपका बैंक वेरिफिकेशन किया जाएगा कि आपने जो भी अकाउंट नंबर दिया हुआ है, आधार सीडिंग सॉरी आधार नंबर दिया हुआ है, वो जो है कौन से बैंक के साथ सीडेड है उसकी जानकारी फैज की जाएगी। उसके बाद आपको जो है एक यूजर आईडी पासवर्ड मिलेगा जिससे लॉगिन करके आपको जो है फाइनलाइजेशन करना होगा। उसके बाद आपका पेमेंट आपके खाते में रिसिप्ट होगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपको जो है फॉर्म को कैसे भरना है और फॉर्म भरने से पहले समझिएगा कि आप किसी भी कैटेगरी से आते हैं, लड़का है या फिर लड़की है, मैट्रिक 2024 में अगर आपने फर्स्ट डिवीजन से पास कर लिया हुआ है तो आप फॉर्म को भर सकते हैं। और इसमें जो एस सी एस टी के लड़का लड़कियाँ होती हैं, अगर वो सेकेंड डिवीजन से भी पास की हुई हैं तो उनको जो है यहाँ पे आठ हज़ार रुपये देखने को मिलेगा। तो दोनों लोग जो है एलिजिबल हैं, फॉर्म को भर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। फॉर्म भरने के लिए यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन के सेक्शन पे आपको क्लिक करना होगा। तो आप यहाँ पे देखेंगे इनका जो ऑनलाइन आवेदन करने का यहाँ पे जानकारी है देखने को मिल जाएगा कि चार स्टेप में जो है आपको फॉर्म को भरना है। यहाँ पे आपको टिक करना होगा, टिक करने के बाद यहाँ पे कंटिन्यू के बटन पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे सबसे पहले रजिस्ट्रेशन का जो है डिटेल्स आपको डालना है, जैसे कि सबसे पहले तो अपना डिस्ट्रिक्ट का सिलेक्शन करेंगे कि आप जो है कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत आते हैं। उसके बाद आपका जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर है, जो कि आपके जो भी मैट्रिक का एडमिट कार्ड है उस पर आपको देखने को मिलेगा। इस फॉर्मेट में आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। उसके बाद स्टूडेंट का जो नेम है वो अपने टेंथ के सर्टिफिकेट के हिसाब से ही डालना है। उसके साथ ही साथ डेट ऑफ बर्थ, फादर और मदर का नेम भी जो भी आपके टेंथ जो एडमिट कार्ड है उस पर मेंशन है, वहीं से आपको जानकारी यहाँ पे फिलअप करना है। उसके बाद बताएंगे कि आपने जो है मैट्रिक में कितना अंक प्राप्त किया हुआ है, आपका डिवीजन क्या है। देख सकते हैं कि फर्स्ट और सेकेंड ही आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपका जो भी डिवीजन होगा उसका सिलेक्शन करेंगे। फिर यहाँ पे कैटेगरी देखेंगे तो सभी कैटेगरी के लोग यहाँ पे लाभ ले सकते हैं। हालांकि एस सी एस टी को केवल सेकेंड पे मिलेगा, बाकी किन्हीं भी किसी भी कैटेगरी से आते हैं तो फर्स्ट डिवीजन से पास है तो फॉर्म को भर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अपना रोल नंबर बताना है मैट्रिक का। उसके बाद आप मैरिड हैं कि नहीं हैं तो आप अपने हिसाब से बताएंगे। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे जो है आधार वेरिफिकेशन आपको करना होता है। तो आपके आधार कार्ड पे जो भी नेम है, जिस तरह से नेम लिखा हुआ है उस तरह से आपको यहाँ पे टाइप करना है। फिर यहाँ पे जेंडर बताना है कि मेल है कि फीमेल है। उसके बाद यहाँ पे अपना जो है आधार नंबर को फिल करना है। फिर यहाँ पे आधार पे जो भी डेट ऑफ बर्थ मेंशन है उस डेट ऑफ बर्थ को कैलेंडर के माध्यम से यहाँ पे चूज करेंगे और इसको यहाँ से वेरीफाई कर लेंगे। एक बात ध्यान रखेंगे कि आपके आधार कार्ड पे और जो भी मैट्रिक के सर्टिफिकेट है यानी कि एडमिट कार्ड है उस पर अगर आपका डेट ऑफ बर्थ में या फिर नेम में भिन्नता होगा तो आप यहाँ पे फॉर्म को भरेंगे तो फिलहाल तो फॉर्म फिलअप हो जाएगा, लेकिन बाद में क्या होगा कि दिक्कत होगा। तो इसलिए उसको आपको सुधार करवानी पड़ेगी। जो भी आपका मैट्रिक के सर्टिफिकेट है जिस पे आपका नाम जिस तरह से लिखा हुआ है, जिस तरह से आपका डेट ऑफ बर्थ लिखा हुआ है, उस हिसाब से आपका जो है आधार कार्ड भी होनी चाहिए, ठीक है। तो आधार कार्ड को सुधार जरूर करवा लेंगे मैट्रिक के सर्टिफिकेट के अनुसार, जैसे ही मैट्रिक का सर्टिफिकेट जो है आपके स्कूल से मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे जो है मोबाइल वेरिफिकेशन आपको करवानी है, तो यहाँ पे एक मोबाइल नंबर आपको लिखनी है, उस पर एक ओ टी पी जाएगा, वो डालकर आपको वेरीफाई कर लेनी है। उसके बाद अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर भी डालकर आप यहाँ पे आपके घर में किसी का हो सकता है, माता पिता भाई बहन का, तो उसकी डालकर आप यहाँ पे वेरीफाई कर लेंगे। फिर यहाँ पे आपको जो है ईमेल वेरिफिकेशन करना है, तो एक ईमेल आईडी आपका हो सकता है, आपके घर में किसी का भी हो सकता है, उसको डालकर यहाँ पे वेरीफाई कर लेंगे। इस तरह से अगर आपका आधार वेरीफाई हो जाता है तो आपको देखने को मिलेगा कि आपका जो आधार वेरीफाई है सक्सेसफुल कंप्लीट हो गया है। फिर यहाँ पे mobile number, alternative mobile number और ईमेल आईडी भी वेरीफाई कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे कैप्चा को फिल करना है, फिर व्यू के सेक्शन पर क्लिक करना है। अब आपके सामने आपने जो भी फॉर्म फिलअप किया हुआ है, जिसमें जो भी जानकारी दिया हुआ है, वो जानकारी जो है प्रीव्यू सेक्शन में आपको देखने को मिलेगा, जिसको आप चेकआउट कर लेना आपने जो है क्या क्या जानकारी को फिल आउट किया हुआ है।
आपको लगता है कि हमने जानकारी सही फिलअप किया हुआ है तो आपको नीचे जाना है और यहाँ पे कंफर्म का बटन मिलेगा जिस पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको जो है दो सर्टिफिकेट अपलोड करने पड़ेंगे, जिसमें मैट्रिक का जो है मार्कशीट हो गया, फिर सर्टिफिकेट हो गया और उसके बाद आधार कार्ड हो गया। तो अभी तो आपके पास आधार कार्ड होगा जिसका फ्रंट पेज होता है, बैक पेज होता है, दोनों को जो है आपको स्कैन करके आप उसका फोटो कॉपी करा लेंगे और उसके बाद स्कैन करके यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, जिसका फाइल साइज जो है चार सौ के बी से कम होनी चाहिए, पीडीएफ फॉर्मेट में होनी चाहिए। आपके पास जो है मैट्रिक का मार्कशीट या फिर सर्टिफिकेट अभी नहीं होगा क्योंकि अभी आपको मिला भी नहीं होगा, तो यहाँ पे आपको वेट थोड़ा सा कर लेनी चाहिए क्योंकि फॉर्म तो शुरू कर दिया गया है लेकिन अभी तक जो है स्कूल से जो आपका मार्कशीट है या फिर आपका जो सर्टिफिकेट है मैट्रिक का नहीं मिला हुआ है। अगर आपको मिल गया है तो आप उसको यहाँ पे अपलोड करेंगे स्कैन करके। ये अपलोड करना यहाँ पे नेसेसरी है, देख सकते हैं कि यहाँ पे कंपलसरी दिया गया है तो इसको अपलोड करना होगा। इसका भी साइज यहाँ पे सेम रहेगा। तो अगर आपको मिल गया है तो अपलोड कर सकते हैं, नहीं मिला हुआ है तो वेट करेंगे, मिलने के बाद यहाँ पे अपलोड करेंगे और उसके बाद रजिस्टर हेयर के बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही रजिस्टर हेयर के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपने जो भी जानकारी को फिल आउट करके रजिस्टर किया हुआ है उसकी जो है पूरी जानकारी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपने जो भी जानकारी को फिल आउट किया हुआ है या फिर आपका जो भी जानकारी है यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे प्रिंट आउट का जो है बटन मिलता है जिस पे क्लिक करके आप जो है प्रिंट आउट कर सकते हैं और अपने पास सुरक्षित रख सकते हैं। फॉर्म को भरने के बाद आप इनके होम पेज पे आएंगे तो कभी भी आप अपने एप्लीकेशन का जो स्टेटस है चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पे गेट एप्लीकेशन स्टेटस का जो बटन मिलता है इस पर क्लिक करके अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर होता है उसको डालकर अपने एप्लीकेशन का जो स्टेटस है समय समय पे चेक कर पाएंगे कि आपका एप्लीकेशन जो है कहाँ तक पहुँचा हुआ है। फॉर्म भरने के बाद क्या होता है कि कुछ दिनों के बाद डिपार्टमेंट और बैंक वेरिफिकेशन हो जाता है तो आपको जो है एक लॉगिन आईडी दिया जाता है जिसमें यूजर नेम पासवर्ड रहता है जो कि आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर सेंड किया जाता है, उसको आपको से लॉगिन करना होता है। लॉगिन करने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं कि स्टूडेंट जो है लॉगिन का सेक्शन मिलता है जिस पे क्लिक करना होता है और आपको जो भी यूजर आईडी पासवर्ड मिला होता है उससे आप लॉगिन करके स्कॉलरशिप के लिए जो है फाइनलाइजेशन करना होता है। उसके बाद आपका जो पेमेंट है, आपका जो भी आधार सीडेड अकाउंट है उसमें ट्रांसफर कर दी जाती है। हालांकि फॉर्म भरते समय कई सारे जो है दिक्कतों का सामना आपको करना पड़ सकता है क्योंकि नया साइट है, आप यहाँ पे देखेंगे तो कई बार जो है रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के बाद जो है इनवैलिड बता रहा है, कई बार जो है सही जानकारी डालने के बाद भी जानकारी यहाँ पे नहीं ले रहा है। तो ये थोड़ा सा प्रॉब्लम है जो कि आपको अभी झेलना पड़ेगा। इन फ्यूचर इसमें किसी प्रकार की कोई भी आपको गड़बड़ी या फिर आ, समस्या नहीं आने की संभावना है, तो थोड़ा सा लेट से ही फॉर्म भरेंगे तो आपके लिए बेहतर रहेगा। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है स्टेप बाय स्टेप आपको फॉर्म फिलअप करके दिखाया, हालांकि पूरी तरह से जो है फॉर्म अभी फिलअप नहीं हो रहा है, हमने जो एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता दिया हुआ है कि इस तरह से फॉर्म को भरना है। उम्मीद है कि आपको जो है सभी जानकारी मिल गया होगा। दो से तीन दिन के बाद ट्राई करिएगा, आपका जो फॉर्म है ना पूरी तरह से फिलअप होना शुरू हो जाएगा और आप जो है फॉर्म को भर पाएंगे। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।